नमस्कार मित्रों, मैं राजीव मिश्रा और आप देख रहे हैं Swaikshik Duniya न्यूज़ चैनल। आइए बात करते हैं इस वक्त की कुछ बड़ी खबरों।
सांस्कृतिक कार्यक्रमों के साथ हुआ वार्षिक प्रशिक्षण शिविर का समापन। सत्तावन बटालियन एनसीसी उन्नाव के 10 दिन के वार्षिक प्रशिक्षण शिविर का आयोजन कर्नल अबरार अहमद के निर्देशन में दिनांक 25 सितंबर से fire brigade training centre Unnao जनपद में किया जा रहा था, जिसका रंगारंग कार्यक्रम के साथ समापन हो गया। इस वार्षिक प्रशिक्षण शिविर में एनसीसी कैडेट्स को सशस्त्र सेना हेतु सजग करने के उद्देश्य से विभिन्न प्रकार की प्रतियोगिताओं जैसे फायरिंग प्रतियोगिता, दौड़, निबंध लेखन इत्यादि प्रतियोगिताएं कराई गई। कैंप के अंतिम दिन कैडेट्स द्वारा सांस्कृतिक कार्यक्रम भी किए गए, जिसमें मुख्य अतिथि के रूप में मुख्य विकास अधिकारी ऋषिराज, बटालियन के Adm colonel Santosh Mishra, fire training centre के कमांडेंट अजय कुमार गुप्ता, युवा कल्याण अधिकारी शिवराम, युवा कल्याण अधिकारी नेहरू युवा केंद्र विनीत गहलावत, राजकीय आईटीआई प्राचार्य अवनींद्र कुमार पांडेय आदि उपस्थित रहे। कार्यक्रमों के पश्चात प्रतियोगिताओं के विजेताओं को मेडल देकर मुख्य अतिथि द्वारा कैडेट्स को प्रोत्साहित किया गया। Camp adjutant doctor Vipin Singh ने बताया कि यह कैंप अपने आप में विविधता से भरा है। इसमें एनसीसी के कैडेट को सैन्य परीक्षण की सभी गतिविधियों का प्रशिक्षण उच्च स्तर का दिया गया, जिसमें कैडेटों को व्यक्तित्व निर्माण के बारे में ज्ञान प्रदान किया गया। Camp training officer lieutenant Nitesh Kumar Tiwari द्वारा कैंप में एनसीसी कैडेटों को स्वच्छता के प्रति जागरूक करने के लिए स्वच्छता पर भी विभिन्न प्रकार की गतिविधियों को कराया गया, जिससे कैडेट समाज को स्वच्छता के प्रति जागरूक कर सकें। कैंप के क्वार्टर मास्टर लेफ्टिनेंट रवि रंजन और camp security officer lieutenant Ram Kishore ने भी कैंप के दौरान कैडेट्स का ध्यान रखा। सूबेदार मेजर श्री लीला ने भी कैंप में कैडेटों का उत्साहवर्धन किया। Camp training JCO Narayan, camp BHM Inder Kumar, सूबेदार बलविंदर सिंह, नवीन, सोहन सिंह सहित सभी पीआई स्टाफ प्रशिक्षण में संलग्न रहे।